तो Balloon Maths World 3 हम शुरू किए हैं स्पेशली एयरफोर्स के बच्चों की तैयारी कराने के लिए, एयरफोर्स का मैथ तैयार कराने के लिए। तो इन वीडियो से ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करें अगर पहली बार देख रहे हो तो, और अपने दोस्तों को भी बताएं। ल्यूसेंट की सारी बुक, ल्यूसेंट के मतलब सारे चैप्टर का इसमें हम सॉल्यूशन देंगे विथ एक्सप्लेनेशन। पिछले वीडियो में हम आपको कुछ फार्मूले बताए थे। इस समय हम लोग त्रिकोणमिति लगा रहे हैं, तो पिछले वीडियो में फार्मूले बताए थे और ये भी कहे थे कि जो त्रिकोणमिति है वो फार्मूलों का समुंदर है, उसमें बहुत सारे फार्मूले होते हैं, एक साथ याद करने पे बहुत दिक्कत हो जाती है, भूल जाते हैं फार्मूले। धीरे धीरे फार्मूले आपके सामने आ रहे हैं और आपको उसको कॉपी में नोट करके याद करते जाना चाहिए। पिछले क्लास में हम आपको कोण को आधा करने वाले फार्मूले बताए थे। अब यहाँ पर हम लोगों को सबसे पहले इकतालीसवां क्वेश्चन लगाना है। तो इकतालीसवां क्वेश्चन है कि अगर साइन थीटा कॉस थीटा है, अगर साइन थीटा कॉस थीटा है तो इसका अधिकतम मान कितना होगा, अधिकतम मान कितना होगा। तो चलिए देखते हैं। साइन थीटा अगर कॉस थीटा आपके पास है तो कितना बढ़िया होता अगर साथ में टू भी रहता, अगर साथ में टू भी रहता। तो अब इतना दुखी होने की कौन ज़रूरत है, दो से गुणा कर दिया जाए और साथ में एक बटे दो भी लिख दिया जाए, मतलब दो से गुणा भी और दो से भाग भी। तो जैसे ही हमारे पास two sine theta cos theta आएगा, two sine A cos A formula होता है साइन टू ए का, तो यहाँ पर चूंकि थीटा है इसलिए हो जाएगा साइन टू थीटा, यहाँ पर हो जाएगा साइन टू थीटा। अब देखिए साइन का जो अधिकतम मान होता है वो वन होता है, साइन का मान वन से बड़ा कभी नहीं होता। तो एक बटे दो गुणे साइन का जब आप अधिकतम मान रखेंगे तो फलन का अधिकतम मान मिलेगा, और जब साइन का न्यूनतम मान रखेंगे तो फलन का न्यूनतम मान मिलेगा। तो यहाँ पर आपको अधिकतम मान चाहिए, तो आप साइन का अधिकतम मान रख देंगे वन, और इस तरह से गुणा होके होगा वन बाई टू, तो आप वन बाई टू पे टिक लगा देंगे। यही होगा साइन थीटा कॉस थीटा का अधिकतम मान। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर बयालीस।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर बयालीस लगाने के लिए आपको क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए। आपको चतुर्थांश के बारे में जानकारी होनी चाहिए। ये है प्रथम चतुर्थांश जीरो से नब्बे, ये द्वितीय चतुर्थांश है नब्बे से एक सौ अस्सी, तृतीय चतुर्थांश है नब्बे से दो सौ सत्तर और ये चतुर्थ चतुर्थांश है हाई वाला दो सौ सत्तर से तीन सौ साठ। इसमें सारी की सारी त्रिकोणमिति धनात्मक होती है। इस सेकंड क्वाड्रेंट में, द्वितीय चतुर्थांश में साइन और उसका उल्टा कोसेक ये दोनों होते हैं धनात्मक और बाकी त्रिकोणमिति होती है ऋणात्मक। इसमें टेन और कॉट ये दोनों धनात्मक होते हैं, बाकी चारों त्रिकोणमिति ऋणात्मक होती है। इसमें कॉस और उसका उल्टा सेक, चौथे में कौन कौन धनात्मक होता है? चौथे में धनात्मक होता है कॉस और उसका उल्टा सेक। कॉस और सेक इसमें धनात्मक होते हैं चौथे वाले में, और बाकी त्रिकोणमिति होती है ऋणात्मक। और फिर आपको ये भी जानना है कि इस प्रथम चतुर्थांश में, प्रथम चतुर्थांश में आप दो तरीके से पहुंच सकते हैं। पहला तरीका ये है कि नब्बे में कुछ जुड़े, एक मिनट एक मिनट, ये तो दूसरे में पहुंच जाएंगे, नब्बे में घटे, अ, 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 ये देखिए नब्बे में कुछ घटे तब आप आएंगे इसमें, अगर नब्बे में कुछ जुड़े तो दूसरे में पहुंच जाएंगे, और अगर एक सौ अस्सी में कुछ घटे तब भी कहाँ पहुंचेंगे, दूसरे में। तो पहले में कैसे पहुंचेंगे पता चला? अगर नब्बे में से कोई कोण घट रहा है तो पहुंच जाएंगे पहले में, और दूसरे में कैसे पहुंचेंगे, नब्बे में कुछ जुड़े तो दूसरे में पहुंच जाएंगे, या एक सौ अस्सी में कुछ घटे तब दूसरे में पहुंचेंगे। अगर एक सौ अस्सी में कुछ जुड़ेगा, एक सौ अस्सी में कोई कोण जुड़ेगा तो पहुंच जाएंगे तीसरे में, और अगर दो सौ सत्तर में से कुछ घटेगा तो आप पहुंच जाएंगे, तब भी पहुंच जाएंगे तीसरे में। तीसरे में कौन कौन धनात्मक होता है, टेन और कॉट। अगर कोण को आप माइनस में लेंगे तो माना जाएगा कि वो चौथे में है, या फिर दो सौ सत्तर में अगर कुछ जुड़ता है तब भी आप किस में पहुंच जाएंगे, चौथे में, या 360 में से कुछ घटता है, 360 को छोड़िए, 360 या उसके गुणक को छोड़ देते हैं, 360 या उसके गुणक को छोड़ देते हैं, तो 360 की पतिये छोड़िए, 90 में घटेगा कुछ तो पहुंचेंगे पहले में, 90 में जुड़ेगा या 180 में घटेगा तो पहुंचेंगे दूसरे में। अगर 180 में कुछ जुड़ेगा तो 180 में घटेगा, और 180 में कुछ जुड़ेगा तो तीसरे में, और 270 में कुछ घटेगा तब भी तीसरे में। अगर कोण को माइनस में लेंगे तो कहाँ पहुँचेंगे, चौथे में, या 270 में कुछ जुड़ेगा तब भी पहुँचेंगे चौथे में। उसके बाद आपको ये याद रखना है कि 90 प्लस माइनस थीटा के लिए, 90 प्लस माइनस थीटा के लिए या 270 प्लस माइनस थीटा के लिए, 90 प्लस माइनस थीटा या 270 plus minus theta, 270 plus minus theta के लिए देखिए कुछ परिवर्तन होता है, वो परिवर्तन याद कर लीजिए। साइन बदल जाएगा कॉस में और कॉस बदल जाएगा साइन में, टेन बदल जाएगा कॉट में और कॉट बदल जाएगा टेन में, सेक बदल जाएगा कोसेक में और कोसेक बदल जाएगा सेक में। 180 के लिए नहीं बदलेगा, 360 के लिए नहीं बदलेगा, कोण माइनस में हो तब नहीं बदलेगा, केवल कब कब बदलेगा, 270 प्लस माइनस थीटा के लिए त्रिकोणमिति बदल जाती है और 90 प्लस माइनस थीटा के लिए भी त्रिकोणमिति बदल जाती है। इतना जानकारी लेने के बाद हम लोग अगला क्वेश्चन लगाएंगे। तो अगला क्वेश्चन, ये बयालीसवां क्वेश्चन हम लोगों को लगाना है। तो बयालीसवां क्वेश्चन में सबसे पहले क्या दिखाई दे रहा है, कॉस नब्बे प्लस थीटा। अब देखिए कॉस नब्बे प्लस थीटा कितना होगा। सबसे पहले आप क्या करेंगे, ऐसे देखिए, ऐसे चतुर्थांश है, नब्बे से ज़्यादा, नब्बे से ज़्यादा दूसरे चतुर्थांश में होगा और दूसरे में कॉस होता है निगेटिव, नब्बे के लिए कॉस बदल जाता है साइन में, ठीक। इसको कर देते हैं एक ब्रैकेट में, एक ब्रैकेट में 360 को छोड़ देते हैं, तो ब्रैकेट में ही लिख दे रहे हैं सेक माइनस थीटा।
Sec minus theta. अब देखिए 180 माइनस थीटा, 180 से कम कौन सा चतुर्थांश है? दूसरा वाला है। और दूसरे में टेन कैसा होता है? निगेटिव। दूसरे में टेन कैसा होता है? निगेटिव। और 180 के लिए टेन बदलता नहीं है तो टेन थीटा ही रहेगा। कोई भी त्रिकोणमिति किसके किसके लिए बदलती है? 90 के लिए और 270 के लिए। अब नीचे आइए, 270 है आपने देख लिया। सबसे पहले आप चतुर्थांश देखेंगे तो 270 से कम, 270 माइनस थीटा किस चतुर्थांश में मिलेगा? तीसरे में। तीसरे में सेक कैसा होता है? निगेटिव होता है, क्योंकि तीसरे में कौन कौन पॉजिटिव होता है? टेन और कॉट। ठीक, अब 270 के लिए सेक बदल जाता है कोसेक में। 270 के लिए सेक बदल जाता है कोसेक में। आइए देखिए, ये है 540। 540 बहुत बड़ा कोण है भाई। 540 में सबसे पहले 360 निकाल देंगे तो जीरो में जीरो गया जीरो, चौदह में से छः गया आठ और एक सौ अस्सी, कितना बचा? एक सौ अस्सी। तो पहले तो इसको ऐसे ही लिख रहे हैं, 360 को छोड़ के 180 प्लस थीटा लिख देना है, ठीक है, 180 प्लस थीटा लिख देना है, इसको मिटा। अब देखिए एक तो ही बचा, तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देखना है कि कॉट थीटा में से 90 घट रहा है, थीटा पहले आ गया है, थीटा में से 90 घट रहा है, तो आप इसमें से क्या करेंगे, आप इसमें से माइनस को कॉमन लेंगे और अगर कॉट के साथ माइनस रहेगा तो वो माइनस बाहर निकल आएगा, तो जब माइनस कॉमन लेंगे तब ये हो जाएगा कॉट 90 माइनस थीटा। बात समझ में आई? पहले थीटा दे दिया है, थीटा में से 90 घट रहा है, तो हम क्या करेंगे, पहले इसमें से माइनस कॉमन लेंगे और जब माइनस कॉमन लेंगे तो कॉट के साथ वाला माइनस बाहर निकल आता है, क्योंकि चौथे चतुर्थांश में कॉट क्या होता है, निगेटिव। अब ऊपर, ऊपर देखिए आपके पास है माइनस साइन थीटा, और देखिए सेक के साथ वाला माइनस उड़ जाएगा, इसे उड़ते उड़ते चला जाएगा बलून की तरह, तो सेक के साथ वाला माइनस हट जाता है, बाहर नहीं निकलता है, क्योंकि चौथे चतुर्थांश में सेक होता है धनात्मक, सेक और कॉस धनात्मक, तो सेक के साथ वाला माइनस उड़ा देंगे तो ये हो जाएगा सेक थीटा, और ये है minus tan theta, minus tan theta.
नीचे है माइनस कोसेक थीटा, फिर है साइन नाइन्टी प्लस थीटा। अब देखिए नब नाइन्टी नहीं वन एट्टी गलत बोल दिए हैं, sine one eighty plus theta. अब वन एट्टी प्लस थीटा किस चतुर्थांश में होगा? वन एट्टी से ज़्यादा होगा तीसरे में, और तीसरे में साइन होता है निगेटिव, तीसरे में साइन होता है निगेटिव, और 180 के लिए साइन बदलता नहीं है तो साइन ही रहेगा, साइन ही रहेगा। और फिर और फिर हम लोगों को क्या करना है, ये वाला देखना है, तो ये माइनस है, माइनस। अब 90 माइनस थीटा किस चतुर्थांश में होता है? 90 माइनस थीटा होता है पहले चतुर्थांश में। तो पहले चतुर्थांश में सारी त्रिकोणमिति धनात्मक होती है, इसलिए कॉट धनात्मक होगा, यानी ये माइनस का जो चिन्ह लगा है वो बदलेगा नहीं, माइनस ही रहेगा। और 90 के लिए कॉट बदल जाता है टेन में, तो ये हो जाएगा टेन थीटा। इस तरह से minus tan theta minus tan theta cut जाएगा और minus sine theta minus sine theta भी कट जाएगा। अब ऊपर क्या बचा? ऊपर बचा सेक थीटा। सेक होता है वन अपान कॉस, तो कॉस को नीचे लिख दिए, और कोसेक होता है माइनस लगा दीजिए, कोसेक होता है वन अपान साइन, तो वन अपान, तो अपान वाला ऊपर चला जाएगा, वन अपान साइन, ये कितना हो गया साइन। अब ये माइनस हम नोट करेंगे और साइन थीटा बटे कॉस थीटा कितना हो जाएगा टेन थीटा, यानी कुल मिला के आ गया माइनस टेन थीटा। कई बार इसको रिपीट कर करके देखिएगा, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन था और बार बार रिपीट करके देखेंगे तब आपको ये समझ में आएगा। तो माइनस टेन थीटा आंसर है, यानी ये पहला वाला विकल्प सही है, पहले वाले विकल्प पे हम लोगों को लगा देना है टिक। तो चूंकि फार्मूले भी बताने पड़ रहे हैं और फिर क्वेश्चन लगवा रहे हैं, स्पीड बाद में धीरे धीरे आएगी, कोई यहाँ ट्रिक काम नहीं आएगा। मान लीजिए आपको दस क्वेश्चन ऐसा आपको अट्रैक्टिव दस क्वेश्चन आपके सामने लगा दिया गया, अरे टिक से बड़ा बढ़िया जल्दी जल्दी लग गया, इम्तहान में जाएंगे को नहीं काम आएगा। तो बेस जब मजबूत रहेगा तो दो दो तीन तीन लाइन छोड़ के हम एकदम बाकायदा एक एक स्टेप एक एक स्टेप बता रहे हैं, तो इतना जब समझ जाएंगे तो आप खुद ही जो है उसको डायरेक्ट करना शुरू कर देंगे।
लेकिन हम पढ़ाते समय तो हमको पूरा बताना पड़ेगा, तो ये मत कहिएगा कि बहुत लंबा हो जा रहा है। लंबा शुरू में हो रहा है, बाद में वो अपने आप छोटा हो जाएगा, आप खुद कर लेंगे। और कुछ क्वेश्चन ट्रिक से लगने वाले होते हैं, उनको बताया जाएगा, लेकिन अभी अपना बेस आप कर रहे हैं मजबूत, और उसके लिए इतना सॉल्यूशन देखना ज़रूरी है। अब देखिए हम लोग पहुंच गए हैं क्वेश्चन नंबर तिरालीस पे। तो क्वेश्चन नंबर तिरालीस हम लोगों को लगाना है। इसमें मात्र हम लोगों को पता लगाना है कि कॉस 150 का मान कितना होगा। देखिए नब्बे, एक सौ अस्सी, दो सौ सत्तर और तीन सौ साठ, इनके लिए और 360 का गुणक, इनके लिए हम लोगों के पास है फार्मूला। तो अगर आपको कॉस 150 का मान निकालना है तो आप पहले ये सोचेंगे कि ये 150, 90, 180, 270, 360 में से किसके नज़दीक है। तो ये किसके नज़दीक है? 180 के। 90 के भी नज़दीक है, 180 ज़्यादा नज़दीक है। तो आप इसको लिख देंगे 180 माइनस तीस, या चाहें तो लिख सकते हैं नब्बे प्लस साठ। अब इतना लिखने के बाद आपको फार्मूला लगाना है यहाँ पे। तो पहले देखिए चतुर्थांश के बारे में देखिए, 180 से कम मिलेगा किस चतुर्थांश में? दूसरे में। और दूसरे में कॉस कैसा होता है? ऋणात्मक। और 180 के लिए कॉस बदलता नहीं है, तो कॉस 180 minus theta minus cos theta होगा। और कॉस तीस का मान सबको याद रखना है कि कॉस तीस का मान होता है root three by two. Question number चौवालीस, क्वेश्चन नंबर चौवालीस एकदम फार्मूला है। अभी आपको पिछले क्लास में हम लिखवाए थे कि कॉस ए प्लस बी में अगर कॉस ए माइनस बी का गुणा होगा तो उसको लिख सकते हैं cos square A minus sine square B. तो ये तो बिल्कुल एक फार्मूला ही है, तो फार्मूले के अनुसार ये हो जाएगा। अब पैंतालीसवां क्वेश्चन, पैंतालीसवां क्वेश्चन देखिए क्या है। कॉस के साथ कुछ है, फिर कॉस के साथ कुछ है। अब जो कॉस के साथ कुछ है वही साइन के साथ पहले है, अब फिर कॉस के साथ जो कुछ है वही साइन के साथ है। तो ये एकदम फार्मूले की तरह है। किस फार्मूले की तरह? Cos A cos B plus sine A sine B, बीच में क्या है? प्लस। तो cos A cos B plus sine A sine B, ये किसका फार्मूला होता है? ये फार्मूला होता है कॉस ए माइनस बी का। ये किसका फार्मूला होता है? कॉस ए माइनस बी का। तो ये कितना हो जाएगा? कॉस ए मतलब n plus one into x और फिर माइनस बी, तो बी कितना होगा, ये बी का काम करेगा, n minus one into x. तो cos A cos B plus sine A sine B, ये फार्मूला होता है कॉस ए माइनस बी का। और अब क्या करेंगे, कॉस इसको ब्रैकेट तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एन एक्स प्लस एक्स, और ये हो जाएगा माइनस एन एक्स, और देखिए माइनस माइनस का गुणा प्लस एक्स, ये एक्स है। अब ये प्लस एन एक्स और माइनस एन एक्स कट जाएगा, और कॉस के साथ बचेगा प्लस एक्स और प्लस एक्स, यानी कॉस टू एक्स। तो कॉस टू एक्स ये जो पहला वाला विकल्प है वही एकदम सही है, उसी पर टिक लगा दीजिएगा। अब देखिए लगभग 19 मिनट का वीडियो हो गया है, हम नहीं चाहते हैं बहुत बड़ा बड़ा वीडियो बने, फार्मूला होने के कारण इसी में कॉन्सेप्ट भी दे रहे हैं इसलिए टाइम लग रहा है, लेकिन दो चार जितने भी क्वेश्चन हो रहे हैं आप उसको तैयार करते रहें, यही आपके लिए बेनिफिशियल है।